हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं नीतीश पाठक स्वागत करता हूं आप सभी का target Adda study YouTube channel पर। तो दोस्तों IBPS RRB PO 2021 examination देने वाले कैंडिडेट्स के लिए एक Good news है और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी है। तो चलिए फटाफट देखते हैं कि क्या इन्फॉर्मेशन है या फिर क्या Good news है आप सभी के लिए। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Share कीजिएगा और Like कीजिएगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि IBPS RRB PO 2021 examination जो कि शेड्यूल है 1 अगस्त और 7 अगस्त को, और जिसके एडमिट कार्ड आईबीपीएस की तरफ से रिलीज़ कर दिए गए हैं। सारे स्टूडेंट अपने एडमिट कार्ड देख चुके होंगे कि, कि उनका एग्जामिनेशन किस डेट में है, किस शिफ्ट में है और किस सिटी में है और किस सेंटर पे है। ठीक है, अब स्टूडेंट के मन में एडमिट कार्ड के बाद ये क्वेश्चन चल रहे हैं कि इंटरफेस कैसा होने वाला है एग्जामिनेशन का, ठीक है, किस तरह का इंटरफेस आईबीपीएस इस बार रिलीज़ कर रहा है। तो दोस्तों आप सभी को बता दूं कि आईबीपीएस की तरफ से मॉक टेस्ट भी रिलीज़ कर दिया गया है और इंटरफेस जो है वो पिछले जैसे ही होने वाला था। पिछली बार इंटरफेस में चेंज होने की वजह से काफ़ी सारे स्टूडेंट को परेशानी भी हुई थी और चूँकि नया इंटरफेस था, हालांकि उसमें कुछ ज़्यादा दिक्कत नहीं होने वाली थी, बस इस दिक्कत ये हो गई थी कि आरआरबी ने पिछले साल से अपने एग्जामिनेशन जो है रीजनल लैंग्वेज में इंट्रोड्यूस किया था कि मतलब जिस रीजन रीजन में आपको पेपर देना उस हिसाब से आप उसकी लैंग्वेज को सेलेक्ट कर सकते हो। ठीक है, तो मतलब ये है कि आप जो भी रीजन में या फिर जो भी लैंग्वेज आप पेपर चाहते हो आपको इंग्लिश तो मिलेगी ही मिलेगी, साथ में जिस लैंग्वेज को आप सेलेक्ट करते हो, जैसे मान लीजिए आप गुजराती सेलेक्ट करते हो तो आपको इंग्लिश और गुजराती मिलेगी। ठीक है, अगर आप हिंदी सेलेक्ट करते हो तो आपको हिंदी और इंग्लिश मिलेगी। ठीक है, मतलब यह है कि जैसे कि आपको पेपर जब आप डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज चूज़ करते थे कि हिंदी या फिर इंग्लिश आपको दे, तो आपको वहाँ पे पेपर जो है अब दोनों लैंग्वेज में मिलेगी, हिंदी इंग्लिश आपको सारे जो भी जितने भी रीजन होंगे उसमें कॉमन रहेगा। बाकी एक ऑप्शन और भी रहेगा, आप जिस लैंग्वेज में पेपर को चूज़ करते हो उस पेपर उस लैंग्वेज में पेपर और इंग्लिश के साथ भी रहेगा। ठीक है, कहने का मतलब है जैसे आपकी आपका हिंदी इंग्लिश तो रहेगा ही रहेगा, और उसके अलावा अगर आप गुजराती चूज़ करते हो तो आपका जो पेपर होगा वो स्क्रीन पे आपको इंग्लिश और गुजराती दोनों में दिखेगा। ऊपर इंग्लिश लिखी रहेगी, उसके नीचे जो आपका उसका गुजरात में लिखा रहेगा। ठीक है, और ऑप्शन जो होंगे वो भी चार ऑप्शन होंगे, मतलब चार ऑप्शन के दो को आपको आठ दिखने दिखेंगे, क्योंकि इंग्लिश भी लिखा लिखा रहेगा और गुजराती भी लिखा रहेगा, इंग्लिश लिखा रहेगा गुजराती लिखा रहेगा। तो इस प्रकार आपके जो पेपर हैं आप उसमें जैसे कई सारे स्टूडेंट जो परेशान होते थे कि जहाँ हिंदी उनको नहीं समझ में आती थी वो इंग्लिश चूज़ करते थे। ठीक है, तो मतलब जो चेंज करते थे उनको अब इस चीज़ से थोड़ा सा रिलीफ मिल सकता है। ठीक है, आपको पेपर दोनों चीज़ में दिखेगा, इंग्लिश में भी दिखेगा और आपको जो लैंग्वेज आप सेलेक्ट करते हो वहाँ पे उसमें वो भी दिखेगा। ठीक है, तो कुल मिला के जैसे कि आप हिंदी सेलेक्ट किए हो तो आपको हिंदी और इंग्लिश में पेपर दिखेगा, ऊपर आपको इंग्लिश में लाइन लिखेगी रहेगी, उसके जस्ट नीचे हिंदी में लिखा रहेगा। ठीक है, ऑप्शन भी इसी तरह रहेंगे, पहले इंग्लिश में लिखा रहेगा फिर हिंदी में लिखा रहेगा। ठीक है, तो मतलब कुल मिला के आपको जो ऑप्शन है वो आठ देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो इसलिए थोड़ा सा स्क्रॉल करने में आपको टाइम लगेगा और आपको स्क्रॉल करने के लिए आपको प्रिपेयर रहना पड़ेगा, ठीक है। तो कुल मिला के जो है आपका इंटरफेस जो है पिछले जैसा ही होने वाला है, तो इसके लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बात रही आपको मॉक टेस्ट की, तो आईबीपीएस के ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको मॉक टेस्ट दे दिया गया है। उसके लिए आप कैसे जा सकते हो, आप गूगल पे जाना सीधे, वहाँ पे I B P S dot in डाल के इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुँच जाना। जब होम स्क्रीन पे आप पहुँचोगे तो साइड में आपको लेफ्ट साइड में आपको देखने को मिलेगा कई सारे बॉक्स छोटे छोटे बने हुए, तो जिसमें सबसे नीचे से सेकंड बॉक्स होगा सी आर पी करके, ठीक है। उस पर आप जब क्लिक करोगे तो आपको जो ओपन होगा उसमें चार तरह के नोटिस होंगे। तो चार नोटिस में आप पहले वाले नोटिस पे क्लिक करोगे, जब पहले वाले नोटिस में क्लिक करोगे तो उसके बाद कई सारे आपको बॉक्स धीरे धीरे दिखते दिखेंगे। तो ऊपर से जो पाँचवा पहले वाले कॉलम में जो आपको लास्ट बॉक्स मिलेगा जिसमें आपको मॉक टेस्ट लिखा रहेगा, उस पर आप क्लिक क्लिक करना। क्लिक करने के बाद आप उसमें आपको थोड़ा सा आप वहाँ पे लिखा रहेगा आपको इन रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड। चाहो तो आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर एडमिट कार्ड वाला जो डाल सकते हो, या फिर वैसे ही साइन इन कर देना, ठीक है। उसके बाद अगर आप आगे जाओगे तो आगे जाने के बाद आपको आप वहाँ पे डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज जैसे आपको इंस्ट्रक्शन दिए रहते हैं उसको आप नेक्स्ट करोगे। नेक्स्ट करने के बाद आपको डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज सेलेक्ट करनी होगी। उसके बाद नीचे जो एक होता है कि कि आपने जो भी इन्फॉर्मेशन थी उसको पढ़ लिया तो उसके लिए चेक बॉक्स पे चेक करना होगा। फिर I am ready to begin पे क्लिक करना होगा, ठीक है। उसके बाद आप जो है जितने भी आठ या दस क्वेश्चन दिए गए हैं और जो आपका मॉक टेस्ट ये दस मिनट का होने वाला है, ठीक है। आप वहाँ पे मॉक टेस्ट को अटेंड करना, ठीक है। आप अगर आपके टाइम जो आठ दस मिनट अपने आप अगर ख़त्म हो जाते हैं तो आपका पेपर जो अपने आप सबमिट भी हो जाएगा। अगर आप पहले कर, कर लेते हो, ठीक है, तो आपको वेट करना पड़ेगा या फिर वैसे भी सबमिट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो कुल मिला के आप सभी इंटरफेस के लिए कोई परेशान ना हो। पेपर जो आपका पिछले जैसा ही होने वाला है, इंटरफेस जैसा पिछला था वैसा ही होने वाला है, ठीक है। आप जिस लैंग्वेज में आपको पेपर चूज़ करोगे उस लैंग्वेज के साथ आपको इंग्लिश मिलेगी, और अगर आप वैसे कॉमन आपको हिंदी इंग्लिश तो मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, और जैसा भी कोई आगे इन्फॉर्मेशन होगा आप सभी को वीडियो के माध्यम से दे दिया जाएगा। इसलिए अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों आप सभी को इन्फॉर्मेशन देना कि जो हमारे चैनल के द्वारा इस बार भी I B P S R R B P O examination का लाइव सेंटर से रिव्यू कराया जाएगा, ठीक है। आप बेल आइकन प्रेस कर लेना, चैनल को Subscribe कर लेना ताकि जो रिव्यू है आप सीधे देख सको, उसकी नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंच सके और सीधे आप कैंडिडेट से जान सको कि पेपर कैसा आ रहा है, लेवल कैसा है और क्या-क्या चेंजेस वगैरह हैं, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद।